नमस्कार दोस्तों, sunshine institute patan के इस यूट्यूब पोर्टल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पाँच जनवरी को हमारे बहुप्रतीक्षित CSEB के डाटा एंट्री ऑपरेटर की परीक्षाएँ स्टार्ट हुई और ये जो परीक्षा है वो पाँच तारीख से लेकर चौदह तारीख तक चलेगी। तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हमको ये पता चलना कि भाई भी परीक्षा में आ क्या रहा है, क्या उसकी प्रकृति है। और सबसे बड़ी दिक्कत तो data entry operator CSEB में यही है कि सिलेबस में सामान्य अध्ययन लिख दिया गया है और पिछले बार की परीक्षा में पूरा छत्तीसगढ़ आया था। तो भाई इस बार क्या आ रहा है, क्या छत्तीसगढ़ आ रहा है कि इंडियन जीएस मिक्स आ रहा है? इसी शंकाओं को दूर करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। चूँकि आज हमारे क्लास के कुछ स्टूडेंट्स का परीक्षा था आज ही, उसी के बताए हुए क्वेश्चंस के आधार पर ये वीडियो बना रहा हूँ। और चूँकि सामान्य अध्ययन में पच्चीस क्वेश्चन हैं, उसके उन लोगों के इक्कीस से बाईस क्वेश्चंस जो उन लोगों ने बताए हैं, उसी के आधार पर ये पूरा पीडीएफ है। और ये पीडीएफ टेलीग्राम में भी मौजूद रहेगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, या तो आप यहाँ से देख लीजिए, आप ये सर्च करिएगा आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे हिंदी के भी कुछ क्वेश्चंस हैं, रीजनिंग के भी क्वेश्चन है, मैथ्स के भी क्वेश्चन हैं, और छत्तीसगढ़ के आपको मैं बता देता हूँ पच्चीस में से इक्कीस बाईस क्वेश्चन यहाँ पे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो भी चैनल पे नए होंगे चैनल सब्सक्राइब कर लिए गया, क्योंकि कल परसों भी हमारे क्लास के कुछ स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम हैं। अगर वो लोग हमको इसी तरीके से बताते हैं तो और भी वीडियो में बनाऊंगा। स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है, नरेश चंद्र सिंह किस रियासत के राजा थे? ये पहला क्वेश्चन आया हुआ था, सबको पता है सारंगढ़। कहाँ के थे? सारंगढ़। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नया क्वेश्चन लगा। क्वेश्चन नंबर दो, गोनवा पर्व में किसकी पूजा होती है? तो इसको आपको बताना है हाँ, कमेंट बॉक्स में किसका आंसर क्या आएगा, गोनवा पर्व में किसकी पूजा होती है। तीसरा क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? तो छत्तीसगढ़ के पहले शिक्षा मंत्री जो है सत्यनारायण शर्मा थे, सत्यनारायण शर्मा थे। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा सत्यनारायण शर्मा। अगला क्वेश्चन में आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, छत्तीसगढ़ के प्रथम मराठा शासक कौन थे? तो छत्तीसगढ़ के प्रथम मराठा शासक सबको पता है बिंबाजी भोसले थे। कौन थे जी? बिंबाजी भोसले थे। तो ये हमारा क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पांचवा, छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित कौन से स्थान पर मेरिया विद्रोह हुआ था? दोस्तों ये जो क्वेश्चन उन लोगों ने बताया उसके आधार पर उन्होंने बोला कि ऑप्शन जो है वो जिला दिए थे। जिले में बस्तर दिया था, बिलासपुर दिया था और राजनांदगांव दिया था, इस टाइप से जिले दिए थे। तो सबको पता है मेरिया विद्रोह जो है वो बस्तर में हुआ था। तो एक प्रकार के देख सकते हैं कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। अभी तक जो क्वेश्चन किए हो वो सरल क्वेश्चन थे गोनवा पर्व को छोड़कर।
इसके आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर छठवां, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? देखिए ये आप देखेंगे तो संविधान का क्वेश्चन है, बट उन्होंने इसमें छत्तीसगढ़ डालकर मिला ही लिया कि ये छत्तीसगढ़ का क्वेश्चन है। तो छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद में मिलता है? तो आर्टिकल 320 में इसमें मिलता है, तो आंसर हो जाएगा 320। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 315। ठीक है जी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन बोला जा रहा है छत्तीसगढ़ में बॉक्साइट का भंडारण कितना है, कितना टन है, ऐसा उन लोगों ने बोला था। 148 टन जो है ये इसका आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर नौवां बोल रहे हैं डीपाडीह निम्न में से किस धर्म से संबंधित है? तो डीपाडीह जानते हैं आप लोग, ये शैव धर्म से संबंधित है। अच्छा, अगला जो क्वेश्चन उन लोगों ने जो बताया है, जो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एस सी आर टी और अनुबंध हुआ था, तो ये क्वेश्चन उन लोगों ने पूरा नहीं बता पाया, इस क्रम ने बस ऐसा लिख दिया है क्वेश्चन, शायद उन लोगों ने ऐसा बताया है, उन लोगों को एक्चुअल में पूरा याद नहीं है। एस सी आर टी जो है हमारे स्टेट के, आ, वो और किसी एक संस्था के साथ या कोई संगठन के साथ एक अनुबंध हुआ। उन लोगों ने बोला कि ऑप्शन सर जनजाति शिक्षा संबंधित था, ऑप्शन महिला शिक्षा संबंधित था, तो ऐसे ही कुछ क्वेश्चन था। तो आपको क्वेश्चन को याद रखने के लिए या क्वेश्चन को समझने के लिए किस टाइप से भी क्वेश्चन आए हुए हैं, और ये बोला गया था कि वर्ष 2021 में, तो मान के चलिए करंट का क्वेश्चन है। ठीक है जी। तो इस टाइप के क्वेश्चन थे कि हमारे एस सी आर टी और एक और कोई नाम दिया हुआ था, उनके बीच अनुबंध हुआ था, तो ये प्रश्न था कि किसके साथ हुआ था, आ, किसके साथ नहीं सॉरी, किस चीज़ के लिए हुआ था, कौन सा शिक्षा के लिए, ग्रामीण शिक्षा, जनजातीय शिक्षा, ऐसे कुछ ऑप्शन लोगों ने बताया। ठीक है जी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दसवां, बोल रहा है ग्रामीण पुरुष साक्षरता दर कितना है? तो वही छियासठ दशमलव सात छः परसेंट, छियासठ दशमलव सात छः परसेंट। अगला प्रश्न, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अपना पहला अनुपूरक बजट कितने राशि का पेश किया है? तो यहाँ पे अब देखेंगे तो अभी 2108 करोड़ का अनुपूरक बजट पेश किया है उन्होंने। ठीक है, देखते हैं उनका क्या क्वेश्चन था, पहला था कि नहीं था, है ना, वो उसके अकॉर्डिंग है। क्वेश्चन नंबर बारह, सुराजी गांव के अंतर्गत कितने गौठानों का उन्नयन हो चुका है? सुराजी गांव के अंतर्गत, तो सुराजी गांव के अंतर्गत आपको सबको पता है कि इसके तहत जो है वो अट्ठाईस सौ गाँव का निर्माण पूर्ण हो चुका है, है ना, और लगभग पाँच हज़ार नौ सौ सोलह जो है इनका उन्नयन इसको किया जा रहा है। ठीक है, तो देखते हैं उनका ऑप्शन क्या था, उसके अकॉर्डिंग है ये। ठीक है, अब ये जो वीडियो मैंने बनाया है ये सिर्फ और सिर्फ समझने के लिए था कि किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, क्योंकि पूरा एग्जैक्ट क्वेश्चन तो हमको भी नहीं पता, उन लोगों ने भी अपने हिसाब से बताया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से कौन सा गीत धान कटाई के समय गाई जाती है? तो ये उन लोगों ने बताया है कि सर इस टाइप के क्वेश्चन थे, उन लोगों को ऑप्शन याद नहीं थे। तो ये क्वेश्चन ये था कि कौन सा गीत धान कटाई के समय गाई जाती है। ठीक है जी।
अगला क्वेश्चन, कौन सा गीत बिलासपुर दंतेवाड़ा अंचल में प्रचलित है? ये भी उन लोगों ने बताया कि बिलासपुर दंतेवाड़ा अंचल में प्रचलित गीत है। अच्छा, ये धान कटाई के समय आ, अब हम लोग जो जानते हैं उसके हिसाब से हम सुआ कर्मा ये भी क्या वो लोग बता पाएंगे कि भाई ऑप्शन में वो था कि नहीं था। बाकी ये क्वेश्चन था धान कटाई वाला। और कौन सा गीत बिलासपुर दंतेवाड़ा अंचल में प्रचलित है, तो, तो उन्होंने एक चीज़ तो अच्छा बताया, काऊ माऊ बताया उन लोगों ने, काऊ माऊ और माता माता संगीत या कुछ माता भक्ति गीत, ऐसा कुछ उन लोगों ने बताया। ठीक है, तो ये मैं क्वेश्चन जो आपको दिया हूँ इस कारण दिया हूँ तो कि आपको पता चले कि क्वेश्चन इस टाइप से आया था। अगला क्वेश्चन है, जुबिन शाह किसके अध्यक्ष चुने गए? तो जुबिन शाह छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष चुने गए, छत्तीसगढ़ क्रिकेट एसोसिएशन के। तो इसका आंसर जो है क्रिकेट एसोसिएशन आ जाएगा। अच्छा, सोलह नंबर क्वेश्चन ये भी बोला गया था कि छत्तीसगढ़ प्रौद्योगिकी संस्थान की आधारशिला किसने रखी थी? उन लोगों ने बोला कि सर एस बी क्वेश्चन था, ऑप्शन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी थे, सर्वपल्ली राधाकृष्णन भी थे, कोई रंजन सा रंजन साहब भी थे। तो देख लीजिएगा आंसर इसमें क्या आता है, क्वेश्चन यही होना चाहिए। उन लोगों ने जो हिसाब से बताया वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। छत्तीसगढ़ प्रौद्योगिकी संस्थान की आधारशिला किसने रखी। यहाँ पे क्वेश्चन अगला था कि हिंदू धर्म सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो वही मुंजे, शिवराम मुंजे, ये क्वेश्चन नंबर अठारह के आंसर हो सकते हैं। अगला, छत्तीसगढ़ के रिहंद नदी कौन से राज्य में प्रवेश करती है? तो छत्तीसगढ़ की उसमें सीधी सी बात है, रिहंद नदी उत्तर में जाके उत्तर प्रदेश में जाती है, तो आंसर क्या आ जाएगा? उत्तर प्रदेश। अच्छा, उन्नीस क्वेश्चन तक यहाँ पे मैंने मेंशन किया। एक क्वेश्चन उन लोगों ने और बताया था कि खूंटाघाट जो है, खूंटाघाट बांध वो किस जिले में है? तो बिलासपुर में। यहाँ पे मैंने नहीं लिखा क्योंकि पीडीएफ बनाने के बाद उन लोगों ने बताया था। तो खूंटाघाट जो है वो बिलासपुर में है। तो लगभग लगभग बीस क्वेश्चन जो है मैंने आपको बता दिया। और कुछ क्वेश्चंस अगर रहते हैं तो कल जब मैं आपको और वीडियो बनाऊंगा उसमें मैं मेंशन करा दूंगा। अगर कल भी वीडियो तब बनेगी जब हमारे क्लास के भी कुछ लोगों के कल भी है, अगर वो लोग बताते हैं, जितना भी बताते हैं, अगर वो लोग बीस के बीस, पच्चीस के पच्चीस या पंद्रह सत्रह बारह जितना बताते हैं उसके अकॉर्डिंग हम वीडियो बनाएंगे। अच्छा, अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे उन लोगों ने रीजनिंग का बताया कि भाई इसमें गलत पद क्या है, ये उन लोगों ने बताया। तो आप लोग देखिए गलत पद क्या है, तीन छः अट्ठारह पचास एक सौ तेईस दो सौ अड़तालीस। प्रथम दृष्टया देखने से ही समझ में आ रहा है कि ये तीन से भाग नहीं जा रहा है, मतलब यही गलत पद है। अच्छा, यहाँ पे ये बोल रहा है कि परसों मंगलवार था तो परसों कौन सा वार ये होगा, ये प्रश्न था, है ना, परसों मंगलवार था परसों कौन सा वार होगा, तो सीधी सी बात है, है ना। अगर हम इसको देखें तो परसों मंगलवार था, मतलब ये था वाला है, मतलब पुराना वाला है, मतलब आज के डेट में कौन सा वार है, गुरुवार है। परसों मंगलवार था मतलब आज गुरुवार है, तो परसों कौन सा वार होगा, शनिवार होगा। परसों कौन सा वार होगा जी, शनिवार होगा। अगला प्रश्न, हाँ ये बोल रहे हैं कि रक्त संबंध से दो क्वेश्चन आया था, रक्त संबंध से दो क्वेश्चन आया हुआ था। एक क्वेश्चन ये वाला क्वेश्चन था जिसमें आ, बोलता नहीं है भाग का मतलब पुत्री, गुना का मतलब पति, इस टाइप से वो वाला क्वेश्चन था। और एक नॉर्मल जो होते हैं रक्त संबंध ब्लड रिलेशन, वो क्वेश्चन थे। चित्र वाले दो क्वेश्चन थे, ठीक है, चित्र वाले जो वो दो क्वेश्चन थे, इस टाइप से एरो वाले कुछ क्वेश्चन थे बता रहे थे, तो चित्र वाले दो क्वेश्चन थे। त्रिभुज को गिनने वाला क्वेश्चन एक क्वेश्चन थे, त्रिभुज को गिनने वाले क्वेश्चन रीजनिंग में एक क्वेश्चन थे। अच्छा, कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन भी यहाँ पे आए हुए थे, शायद तक एक या दो क्वेश्चन कोडिंग एंड डिकोडिंग से थे। तो ये रीजनिंग के कुछ थे, पूरी चीज़ें याद नहीं आ पाती है, आप लोग को भी पता है जब एग्जाम दिलाने के बाद आने के बाद तुरंत याद नहीं आता। उसके बाद देखेंगे तो लाभ हानि, लाभ हानि के क्वेश्चन यहाँ पे बताए जा रहे हैं। उन लोगों ने ये भी बताया कि लाभ हानि के क्वेश्चन जो एक क्वेश्चन थे बहुत ही थोड़े से लेंदी टाइप के थे, उसमें आ, शायद उन लोगों ने जूते से रिलेटेड कुछ बताया कि जूते आ, जूते इतना में उनकी जो है क्रय मूल्य है, उसको लाभ कमाना है, कुछ अलग ही टाइप का क्वेश्चन था जो जनरली हमको देखने को नहीं मिलता, वो अलग क्वेश्चन था। अच्छा, परिमाप और क्षेत्रफल से एक क्वेश्चन था बोले, और आयतन से दो क्वेश्चन था उन लोगों ने बोला, ठीक है। परिमाप से एक क्वेश्चन था जिसमें परिमाप और क्षेत्रफल दोनों था, आयत का था, और आयतन में यहाँ पे दो क्वेश्चन था, वैसा उन लोगों ने बता रहा है। चाहे इसमें घन का दिया था, घन का संपूर्ण पृष्ठ वाला था, कुल पृष्ठफल वाला था, और एक घन का आयतन से रिलेटेड था, दोनों घन का ही था, बेलन शंकु ये नहीं था। अच्छा, रेखा गणित से दो क्वेश्चन थे। रेखा गणित के उन लोगों ने बताया कि वृत्त में इस टाइप से वृत्त में आ, जो यहाँ पे निकालते हैं ना, जैसे अगर मान लेते हैं वृत्त से केंद्र, अगर हम केंद्र से कोई लंब डलता है तो ये दो भाग में डिवाइड हो जाता है। तो एक्चुअल में शायद ये वाली जो लंबाई है, ये त्रिज्या, तो ये वाली पूछी थी, ये वाली है ना। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन थे, रेखा गणित दो क्वेश्चन थे। अच्छा, एक क्वेश्चन तो ये भी पूछा गया था कि आंतरिक अंतः कोणों का योग कितना होता है, तो ये 180 अंश आंसर आ जाएगा, है ना, जो क्वेश्चन पूछे गए थे उसके अकॉर्डिंग। अच्छा, प्रश्न ये भी पूछा गया था सात का वर्गमूल तीन स्थान तक बताना है, तो जो शॉर्टकट से बनाएँगे उनका नहीं बन पाएगा, ऐसे वाले से बनाएँगे तभी बन पाएगा। दो दूनी चार बचेगा तीन दशमलव डबल जीरो, ये वाले से बनाएँगे तब बढ़िया बनेगा, ठीक है, जो कि क्लास में मैंने बताया है। अच्छा, प्रश्न में लघुत्तम और महत्तम से भी एक क्वेश्चन उन लोग बता रहे हैं कि लघुत्तम महत्तम से भी एक क्वेश्चन आए हुए थे।
ठीक है। अच्छा ये देखिए एक संख्या, ये भी क्वेश्चन जो है उन लोग बता रहे हैं कि कुछ इस टाइप से भी क्वेश्चन आए हुए थे कि एक संख्या का पाँच बटे छः तथा दूसरी संख्या के तीन बटे आठ का अंतर, इस टाइप से क्वेश्चन जो है वो थे, ठीक है। प्रतिशत के भी एक क्वेश्चन थे, ऐसा उन लोगों का बोलना है कि प्रतिशत के एक क्वेश्चन है। ये तो बात हुआ मैथ्स का। जो चीज़ें उन लोगों ने बताया, जो याद आते गया वो यहाँ पे है, ताकि आपको थोड़ा सा हेल्प मिल जाए इस टाइप से। इसमें आप लोग अब ये नहीं बोलना कि सर इसका पूरा आंसर क्वेश्चन ये क्या क्या होगा, ये बस एक तरीके से उन लोग बताएं उसको है, क्योंकि याद नहीं आ पाता है। आप लोग भी आप जानते हो, सब लोग आपको पता है एग्ज़ाम दिलाने के बाद ऑनलाइन में याद नहीं आता, या अचानक से जब कुछ और करते रहो तब वो दिमाग में अचानक से याद आता है, कोई पूछेगा तो उतना टाइम में अचानक से याद नहीं आता है। अच्छा प्रश्न है इसमें उन्होंने हिंदी में बोल रहे हैं कि समाज से क्वेश्चन आया था यथासंभव। अच्छा शब्द, अच्छा इस बोल रहे हैं कि इससे क्वेश्चन ज़्यादा आया था, देख लीजिए जी शब्द रचना से, चाहे देशज शब्द विदेशज शब्द तत्सम तद्भव, यहाँ से तीन चार क्वेश्चन आया था। बोलते हैं काल से दो क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है, भविष्य काल से पूछा था और भूतकाल से दो क्वेश्चन यहाँ पे पूछा था। अच्छा सफाई कौन सा संज्ञा में आएगी ये प्रश्न पूछा था। सूची सूची का अर्थ क्या है, ये सब चीज़ जो है वो लोग को आते गया याद, वो मेरे को बताते गए। अड़चन किस प्रकार के शब्द हैं, तो इस टाइप के क्वेश्चन थे, ठीक है। ये जो वीडियो बनाया हूँ ये सिर्फ इसीलिए था कि थोड़ा हेल्प मिल जाए कि इस टाइप के क्वेश्चन है। यहाँ से आपको प्रकृति समझ में आ गई कि किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, सरल आ रहे हैं, कठिन आ रहे हैं, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग को ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। कल भी हमारे क्लास के कुछ लोगों का एग्ज़ाम है, अगर वो लोग भी कल बताते हैं तो जितने भी क्वेश्चन बताते हैं हम नया वीडियो बना देंगे। परसों भी है, ठीक है, बनाते जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। इसका जो पीडीएफ है वो मैं टेलीग्राम में डाल दूँगा, टेलीग्राम में आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।